दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टीवी जगत की खुपसुरा तदकारा जिग्यासा सिंग ना सिर्फ थपके प्यार की सेजन टू में थपके का करदाने भाती हुई नजर आई है बलकि इरोने कई सीरियल का हिस्सा बन कर उन्हें सूपर हिट बनाने का काम किया है और य बेवफाई के बारे में जानते हैं नहीं न तो इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इनके दौलत शोहरत से लेकर बॉइफरेंट से मिली बेवफाई के बारे में बताने वाले हैं पर इससे पहले आप इस वीडियो को जिग्यासा सिंग के लिए लाइक करना ना भूले जैसा कि आप सभी जौनते हैं कि अदाकारा जिग्यासा सिंग ने थब के प्यार की जैसे कई सूपर हिट सीरियल दिये है और खुद को सफलता के साथवे आसमान पर पहुंचाया है वहीं बता दिये जितने भी शोज में काम करती है पर डे का तक्रीबर सतर से असी हजार रुपे छार्ज करती है जिसके चलते आज ये करीब बाइस करोड की मालके इन बन चुकी है और मुंबई के अंधेरी में 2BHK के फ्लाट में रहती है जो दिखने में काफी बड़ा और खुबसूरत बिखाय देता है जैसा कि आप इन तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं इसी के साथ ही बात करें इनके लाइफ स्टाइल के बारे में तो आपको बता दी अपने लाइफ स्टाइल पर लाकों रुपे का खर्चा करती है जिहां इनके पास ट्रडिशनल से लेकर वेस्टन ड्रस इसका काफी अच्छा कलेक्शन है जिनके कीमत तकरीबं 10 से 20,000 रुपे होती है और ये कोई ऐसे वैसे ब्रैंड नहीं बलकि जिमिचू गुची पराड़ा ब्रैंड के है एक्सपेंसेव अड्रस के साथ इन्हें और शूज का भी काफे जाता शौक है तभी तो इनके पास बरबरी हर्मस और जिमिचू जैसे कई ब्रैंड्स के एक्सपेंसेव साइल में चार चाम लगाने वाले कार कलेक्शन के बारे में तो इनके पास BMW और टोइटा जैसे लगसीरियस गाड़िया है यह तो रही इनकी दौलत के बात करते हैं इनके शोहरत के बारे में तो आपको बता दे आज इनके काफी अच्छी खास पॉपलर्टी है तभी तो इ इनके बतला ही है इनके वो बॉइफरेंग जिन्होंने इनसे बेवफाई की है और दोनों की पहली मुलाकात साल 2015 में आई शो थपकी प्यार की सीजन वन में होई थी जिसमें ये दोनों में लीड रोल में आक्टिंग करते हुए नजर आये थे आपको बता दे इसी दोरान इ एक खबरी आने लगी थी कि ये दोनों बहुत ही जल्द एक दूसरे से शादी करने वाले हैं इसी कारण वर्षि दोनों एक दूसरे से शादी नहीं कर रहे हैं जिसके पीछे की वज़ा अंकित के एक्ट्रा फेर को बता जाता है जिन्होंने इसी और शक्सियत के लिए या सासंग के दौलत शोहरत और बॉइफ्रेंट से मिली बेवफाई के बारे में क्या कहना है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल